Hello my dear students, welcome to the IMB Education. आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं NTA abhyas app के चैप्टर वाइज MCQs और आज का जो चैप्टर है वो है हमारा class 11th biology का chapter number 17 breathing and exchange of gases. इस चैप्टर के हम टोटल 28 क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो आप इस वीडियो के लास्ट में आप हमें बताना कि आपके 28 में से कितने क्वेश्चन जो वो करेक्ट होते हैं। अगर आपने इससे पहले वाले चैप्टर्स नहीं देखे तो आपको आई बटन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमसे पूछा गया which one of the following statement is incorrect, यानी इनमें से कौन सी एक स्टेटमेंट जो वो इनकरेक्ट है। ऑप्शन फर्स्ट दिया गया the presence of non respiratory air sacs increases the efficiency of respiration in birds. Second option दिया गया in insect circulating body fluid serve to distribute oxygen to tissues. And option C दिया गया the principle of counter current flow facilitates efficient respiration in gills of fishes. And option D दिया गया the residual area in lungs slightly decrease the efficiency of respiration in the mammals. तो हमें यहाँ पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। सबसे पहले the presence of non respiratory air sacs increase the efficiency of respiration in birds, ये बिल्कुल करेक्ट है। अगर उनको लॉन्ग फ्लाई करना है तो अगर बहुत ज़्यादा फ्लाई करवाते हैं तो वहाँ पे नॉन रेस्पिरेटरी एयर सैक्स होती है जो एफिशिएंसी बढ़ा सकती हैं। सेकेंड है in insect circulating body fluid serve to distribute oxygen to tissue, ये जो सिस्टम लिखा हुआ है ये बिल्कुल गलत लिखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर इंसेक्ट के अंदर जो सर्कुलेटरी बॉडी फ्लूइड होता है जिसको हम हीमोलिम्फ बोलते हैं, वो ज़्यादातर जो फूड वगैरह जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनको सर्कुलेट करता है। अगर हम बात करें ऑक्सीजन की तो ऑक्सीजन का डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है वो स्मॉल चैम्बर्स होते हैं एयर सेक्स, जिनको हम स्पाइरेकल्स बोलते हैं, वो स्पाइरेकल्स के थ्रू जो वो ऑक्सीजन डिस्ट्रीब्यूट होती है, not a lymph के थ्रू। तो ये जो लिखा हुआ है ये इनकरेक्ट लिखा हुआ है, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। और थर्ड और फोर्थ जो है वो भी स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। यहाँ पे हमसे पूछा गया आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट, हमें यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है किसके रेफरेंस में, with reference to transport of respiratory gases by blood, यानी रेस्पिरेटरी गैसेस के रिस्पेक्ट में बतानी है कि कौन सी स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। फर्स्ट ऑप्शन देख लेते हैं, haemoglobin is necessary for transport of carbon dioxide and carbonic anhydrase for transport of oxygen. Second है haemoglobin is necessary for transport of oxygen and carbonic anhydrase for the transport of carbon dioxide. And C है only oxygen is transported by blood and D है only carbon dioxide is transported blood. तो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड तो वो दोनों जो है वो आपके ट्रांसपोर्ट होती हैं, ओनली ऑक्सीजन या ओनली कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होती है। अब ऑप्शन ए देखते हैं, haemoglobin is necessary for transport of carbon dioxide, कहा कि हीमोग्लोबिन जो वो नेसेसरी है कार्बन डाइऑक्साइड के लिए और कार्बोनिक एनहाइड्रेज है वो ऑक्सीजन के लिए। जी नहीं, इसका उल्टा होता है। हीमोग्लोबिन जो होता है नेसेसरी होता है ऑक्सीजन के लिए और कार्बोनिक एनहाइड्रेज जरूरी होता है किसके लिए, कार्बन डाइऑक्साइड के लिए। बिल्कुल स्टेटमेंट करेक्ट है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में पूछा गया although much CO2 is carried in blood yet blood does not become acidic because। अब CO2 जो वो एक एसिडिक गैस है, यहाँ पे बोला गया कि ज़्यादातर जो सी ओ टू होती है वो ब्लड के थ्रू ट्रांसपोर्ट होती है, फिर भी जो ब्लड होता है वो एसिडिक नहीं होता, ऐसा क्यों? It is absorbed by the leucocyte, blood buffer play an important role in CO2 transport, या फिर it combine with the water to form carbonic acid with which is neutralized by Na2CO3, या फिर it is continuously diffuse through the tissue and is not allowed to accumulate. तो CO2 जो होती है वो ट्रांसपोर्ट होती है ब्लड के थ्रू, बट वहाँ पर बफर जो होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। बफर क्या काम करता है, अगर ज़्यादा एसिडिक है तो उसको न्यूट्रल करने की कोशिश करता है, ज़्यादा बेसिक है तब भी न्यूट्रल करने की कोशिश करता है। तो ब्लड यहाँ पे बफर की तरह काम करता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। आगे बढ़ने से पहले अगर आपको Biology में क्लास 11th और 12th के सभी चैप्टर्स के इस तरह के नोट्स चाहिए जहाँ पर ये मेंशन किया हो कि किस लाइन से किस ईयर में NEET में क्वेश्चन आ चुका है, जैसे यहाँ पे रेस्पिरेटरी वॉल्यूम कैपेसिटी से आप देखोगे तो यहाँ में आप, आप आ चुका है NEET 2013 में, 17 में, 18 में, एक्सपिरेटरी कैपेसिटी NEET 2019 में, यहाँ पे वाइटल कैपेसिटी से A I P M T 2008 में। तो इस टाइप को अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो Biology एंड Chemistry के लिए। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, यहाँ पे पूछा गया people living at sea level have around 5 million RBC, यानी जो सी लेवल पे पीपल रहते हैं उनके पास लगभग 5 million RBC red blood cells है per cubic millimetre of the their blood, whereas those living at the altitude of 5400 metre, यानी जो हाई एल्टीट्यूड पे रहते हैं हैव अराउंड 8 मिलियन आरबीसी, और उनके पास जो आरबीसी बहुत ज़्यादा है। This is because as high altitude, ऐसा क्यों है, हाई एल्टीट्यूड में ऐसा क्या है? फर्स्ट ऑप्शन दिया गया atmospheric oxygen level is less and hence more RBC is needed to absorb the required amount of O2 to survive. Second है there is more UV radiation which enhance the RBC production. Option C है people eat more nutrient food therefore more RBC are formed, या फिर people get pollution free air to breathe and more oxygen is available. High altitude पे आरबीसी ज़्यादा क्यों है? क्योंकि वहाँ पे एटमॉस्फेरिक लेवल पे ऑक्सीजन कम होती है, इसलिए उनको आरबीसी ज़्यादा बनानी पड़ती है ताकि जो O2 के लिए जितनी भी रिक्वायरमेंट है वो कंप्लीट हो पाए। तो हमारा ये जो आंसर ऑप्शन ए है ये बिल्कुल करेक्ट आएगा। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में पूछा गया which one of the following vertebrates organ receive the oxygenated blood only, यानी कौन सा ऐसा वर्टिब्रेट का ऑर्गन है जिसके पास केवल ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है? गिल्स, लंग्स, लीवर या फिर स्प्लिन। तो दो ह्यूमन के अंदर बात करें तो दो होते हैं जहां पर केवल ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, एक होता है आपका स्प्लिन एंड सेकंड होता है आपका ब्रेन। इन दो ऑर्गन के पास प्योर ऑक्सीजनेटेड ब्लड ही जाता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी स्प्लिन, क्योंकि ब्रेन का ही ऑप्शन में नहीं है। ओके, नेक्स्ट जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला गया the expiratory reserve volume will be, expiratory reserve volume पूछा कितनी कितनी हो सकती है, 1000, 2000, 4000 या फिर 5000। तो जो आपकी एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम होती है वो होती है 1000 से लेकर 1100 तक। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। 25 से लेकर 3000 तक तो होती है वो कौन सी होती है आपकी इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम होती है। 4000 अप्रोक्सीमेटली आपकी वाइटल कैपेसिटी होती है 4600 और आपकी लगभग 58 के आसपास जो होती है 5800 के लगभग आपके पास होती है total lung capacity. Okay, next हम जो क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं सेवन, क्वेश्चन नंबर सेवन में हमसे पूछा गया which of the following is true for CO two concentration. Carbon dioxide concentration के लिए बिल्कुल स्टेटमेंट ट्रू कौन सी है? More in alveolar air than in expired air, more in expired air than in the alveolar, more in inspired air than the alveolar air, या फिर more in inspired air than the expired air. सबसे पहले बात करते हैं इंस्पायर्ड एयर के अंदर जो आपका ऑक्सीजन का लेवल होता है वो कितना होता है, वो होता है zero point three M M of H G. उसके बाद अगर हम बात करें एक्सपायर्ड एयर की कितना होता है, तो एक्सपायर्ड एयर होता है thirty two M M of H G और एल्वियोलर कितना होता है, ये होता है आपका forty M M of H G. अब देख लेते हैं more in alveolar air than in the expired air. Alveolar के अंदर होता है फोर्टी और एक्सपायर्ड के अंदर होता है थर्टी टू, ये बिल्कुल सही लिखा है मोर इन एल्वियोलर। सेकंड भी देख लेते हैं more in expired than the alveolar. जी नहीं, एक्सपायर्ड के अंदर तो थर्टी टू होता है और एल्वियोलर के अंदर फोर्टी होता है, ये कम होता है। More in inspired air than the alveolar, inspired के अंदर तो जीरो पॉइंट थ्री होता है, यहाँ पे फोर्टी होता है, ये भी गलत है। मोर इन इंस्पायर्ड देन, नहीं जी, इंस्पायर्ड के अंदर तो जीरो पॉइंट थ्री होता है, एक्सपायर्ड में thirty two M M of H G होता है, ये भी गलत है। आंसर आएगा हमारा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में पूछा गया during an attack of asthma there is, out of NCERT लग सकता है बट सभी डिस्कस करेंगे। आउट ऑफ अगर अटैक आ जाए अस्थमा का तो वहाँ पे क्या हो सकता है, हाइपोक्सिया हो सकता है, एनोक्सिया हो सकता है, हाइपरोक्सिया हो सकती है या फिर मोनोक्सिया हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले बात करते हैं अस्थमा के अंदर होता क्या है। अस्थमा के अंदर जो होता है वो आपके लंग्स वगैरह अफेक्ट हो सकते हैं वहाँ पर, तो ऑक्सीजन का लेवल कम हो सकता है। तो यहाँ पर हाइपोक्सिया का मतलब क्या होता है, हाइपोक्सिया का मतलब होता है कोई भी फिजियोलॉजिकल कंडीशन आ जाए जिसमें या तो कंप्लीट बॉडी या बॉडी का पार्ट कुछ ऐसा हो जहां पर जो ऑक्सीजन की सप्लाई कम आ रही हो, तो उसको बोलते हैं हाइपोक्सिया। अब बात करते हैं एनोक्सिया किसको बोलते हैं। एनोक्सिया बोलते हैं टोटल डिक्रीज हो जाना ऑक्सीजन के लेवल का, मतलब जैसे कोविड के टाइम पर ऑक्सीजन कंप्लीट जो वो डिक्रीज हो रही थी बॉडी के अंदर, तो वो एनोक्सिया वगैरह। हाइपरोक्सिया क्या हो जाएगा, हाइपरोक्सिया हो जाएगा जहां पर ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा हो चुकी है, ओके, तो ज़्यादा अगर लेवल हो रहा है उसको बोलते हैं हाइपरोक्सिया। अब मोनोक्सिया क्या होता है, मोनोक्सिया कुछ नहीं है, ये एक जीनस है एक लीफ बीटल का। तो अस्थमा के अंदर क्या होता है, जो आपके कुछ एक बॉडी पार्ट होते हैं वहां पर ऑक्सीजन का लेवल कम होता है तो उसको बोलते हैं hypoxia during the asthma. Okay, next question number nine देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में पूछा गया which structure of the lungs is directly involve in O two C O two exchange between air and blood, bronchi, trachea, alveoli या फिर सेकेंडरी ब्रोंकाई। तो डायरेक्टली जो इन्वॉल्व होता है वो होता है आपका एल्वियोलाई, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। यहाँ पे पूछा गया था alveoli of the lungs are lined by, तो एल्वियोलाई जो लंग्स के अंदर होती है वो किसके द्वारा लाइन की जाती है, simple epithelium, squamous epithelium, cuboidal epithelium या फिर कॉलमनर एपिथेलियम। तो वहाँ पे होती है स्क्वेमस एपिथेलियम, आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन है rate of breathing is controlled by, rate of breathing किसके द्वारा कंट्रोल की जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा, muscular function of the body के द्वारा, स्ट्रेस के द्वारा या फिर नन ऑफ the above. तो जो आपकी रेट ऑफ रेस्पिरेशन है उसको कंट्रोल कौन करता है, जो आपका रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर होता है जो मेडुला के अंदर, या फिर इसको यूं बोलो कि कंप्लीटली जो कंट्रोल किया जाता है वो न्यूरल सिस्टम के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड के लेवल पे तो जो रेट ऑफ ब्रीथिंग है वो ऊपर या नीचे बहुत कम होता है, बट यहाँ पे पूछा complete rate of breathing control कौन करता है, कंप्लीट रेट ऑफ ब्रीथिंग जो कंट्रोल करता है वो रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर होता है जो मेडुला के अंदर होता है, न्यूरल सिस्टम के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। यहाँ पे वो ऑप्शन ही नहीं है तो आ जाएगा नन ऑफ दिस।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमसे पूछा गया था vital capacity of human beings, vital capacity कितनी होती है? Five hundred millilitre, forty six hundred, fifty eight hundred या फिर ट्वेंटी थ्री हंड्रेड। तो आपको बताया था कि वहाँ पर जो वाइटल कैपेसिटी होती है वो कितनी होती है? फोर सिक्स जीरो जीरो होती है। वाइटल कैपेसिटी किसको बोलती है? वाइटल कैपेसिटी बोलती है I R V plus T V plus E R V, जो स्टार्टिंग की फर्स्ट थ्री होती है, inspiratory reserve volume, expiratory reserve volume और टाइडल वॉल्यूम, इनको बोलते हैं vital capacity. Total lung capacity बोलते हैं रेजिडुअल वॉल्यूम को। अगर टोटल लंग कैपेसिटी पूछते तो आता फिफ्टी एट, केवल टाइडल वॉल्यूम पूछते तो फाइव हंड्रेड आता, और इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम जो वो अप्रॉक्सीमेटली इतना आ सकता था। हमसे वाइटल कैपेसिटी पूछिए तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में पूछा गया when carbon dioxide concentration in blood increase breathing become, अगर सी ओ टू का जो कंसंट्रेशन है वो ब्लड के अंदर बढ़ रहा है तो ब्रीदिंग का क्या होगा? Slower, shallower and slow, there is no effect on breathing, slow and deep या फिर फास्टर एंड डीप। तो सबसे पहले अगर कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन बढ़ रही है तो वहां पर क्या होगा कि जो ब्रीदिंग है वो फास्टर होगी सबसे पहले और ज़्यादा डीपर हो जाएगी, तो आंसर बनेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में पूछा गया which of the following show pulmonary respiration, किसके अंदर पल्मोनरी रेस्पिरेशन होता है? ह्यूमन के अंदर, स्पंज के अंदर, फिश के अंदर या फिर सीलिएंट्रेटा के अंदर। पल्मोनरी यानी लंग्स के थ्रू, लंग्स के थ्रू हो सकता है आपका एवीज यानी बर्ड्स और मैमल्स में, यहाँ पर मैमल्स का एग्जांपल है ह्यूमन, आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, यहाँ पे पूछा गया था percentage of oxygen in inhaled air, inhaled air के अंदर ऑक्सीजन की कितनी हो सकती है, जितनी एटमॉस्फेयर में होगी, ट्वेंटी वन, सिक्सटीन, सेवेंटी नाइन या फिर फोर, तो ट्वेंटी वन परसेंट, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो सिक्सटीन देख लेते हैं, पूछा गया which of the following is a chronic respiratory disorder in which alveolar walls are damage due to which respiratory surface is decrease. तो कौन सी क्रॉनिक रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर जहाँ पे एल्वियोलर वॉल होती है वो डैमेज हो जाती है जिसकी वजह से रेस्पिरेटरी सरफेस डिक्रीज हो जाता है? अस्थमा, एम्पाइसीमा, सिलिकोसिस या फिर न्यूमोनिया। तो ये है आपका एम्पाइसीमा जो कि सिगरेट स्मोकिंग की वजह से भी हो सकता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो सेवनटीन है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में पूछा गया occupational disease are characterised by fibrosis of lungs in, तो जो ऑक्यूपेशनल डिजीज होती है जहाँ पे फाइब्रोसिस ऑफ लंग हो जाता है यानी प्रोलाइफरेटिव ऑफ लंग्स, तो वो किस पार्ट में होता है लंग्स में, अपर पार्ट में, लोअर पार्ट में, बेस ऑफ लंग्स में या फिर मेडियस्टिनम में? तो ये जो होता है वो अपर पार्ट के अंदर होता है आपका, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो एटीन है, क्वेश्चन नंबर एटीन में पूछा गया a person breathing normally at risk rest takes in and expel approximately half a litre of air during each respiratory cycle, this is called. बोल रहा है कि एक पर्सन जो ब्रीथ कर रहा है बिल्कुल नॉर्मली रेस्ट के ऊपर, वो कुछ इनहेल करता है फिर एक्सपेल करता है, वो कितनी एयर है वो है half of litre, half of litre कितनी होती है फाइव हंड्रेड मिलीलीटर होती है, वन थाउजेंड तो वन लीटर हो जाता है ना। तो यहाँ पे ये कौन सी वॉल्यूम है, inspiratory reserve volume, tidal volume, expiratory या फिर वाइटल कैपेसिटी, तो ये टाइडल वॉल्यूम ही होती है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो नाइनटीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में पूछा गया When you hold your breath, which of the following gas change in blood would first lead to the urge of breathing? अगर हम बहुत टाइम तक अपनी ब्रीथ को होल्ड करते हैं तो इसमें से कौन सा रीजन है जिसकी वजह से हमें ब्रीथ करने की अर्ज होती है? आपको बता दूं कि NEET 2018 का क्वेश्चन है। Falling O2 concentration, rising CO2 concentration, falling CO2 concentration, rising CO2 या फिर O2 concentration. तो ncert में जहाँ पे लिख रखा है कि रेस्पिरेटरी को कौन साइकिल जो है वो जितनी भी उसको कौन कंट्रोल करता है, तो कंट्रोल ऑफ रेस्पिरेटरी वाले पैराग्राफ में बिल्कुल लास्ट में ncert में लिखा है कि ऑक्सीजन का लेवल जो होता है वो इनसिग्निफिकेंट होता है, मतलब ऑक्सीजन का कोई रोल नहीं होता ज़्यादा। तो यहाँ पर अगर राइजिंग CO2 concentration है तो उसकी वजह से यहाँ पे लीडिंग टू अर्ज आ जाती है ब्रीथिंग के लिए। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर 20 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 में पूछा गया carbon dioxide is release during, कब रिलीज होती है? कैटाबॉलिक रिएक्शन में, एनाबॉलिक रिएक्शन में, एम्फीबॉलिक में या फिर मोर देन वन ऑप्शन। तो सबसे पहले तो आपका रेस्पिरेटरी वाला सिस्टम होता है catabolic complex to simple convert होता है जहाँ पे CO2 release होती है। नेक्स्ट आपका रेस्पिरेशन इन प्लांट्स के अंदर आपने पढ़ा होगा कि यहाँ पर जो एम्फीबोलिक पाथवे भी होता है, और एम्फीबोलिक पाथवे जहाँ पे फैटी एसिड वगैरह एक अलग पाथवे चलता है, बाद में वो आ जाता है और वहाँ पर भी CO2 release होती है। तो कैटाबॉलिक के अंदर भी हो सकती है, और अगर हम रेस्पिरेशन इन प्लांट की बात करें तो एम्फीबोलिक भी हो सकती है, तो दोनों के अंदर हो सकती है। तो more than one option is correct, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो 21 है, क्वेश्चन नंबर 21 में मैच द कॉलम पूछा गया, tidal volume, inspiratory reserve volume, expiratory residual. काफी बार कर चुके हैं तो अब आपका गलत नहीं होना चाहिए। टाइडल वॉल्यूम हमारा 500 होता है, इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम 25 से लेकर 30 मिलीलीटर हो सकती है। एक्सपिरेटरी की बात करें तो ये हमारी 1000 से 11 और रेजिडुअल की बात करें तो ये 1100 से 1200 हो सकती है। तो सबसे पहले ए जो वो हमारा सेकंड के साथ जा रहा है, ए सेकंड के साथ हमारे पास दो ऑप्शन में जा रहा है, बी हमारा थर्ड के साथ जा रहा है, केवल यहाँ पे एक ही ऑप्शन बनेगा, सी जो फोर्थ के साथ, डी फर्स्ट के साथ, तुम्हारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर हम देख लेते हैं 22, क्वेश्चन नंबर 22 में पूछा गया आफ्टर फोर्सफुल इंस्पिरेशन, एक फोर्सफुल इंस्पिरेशन किया गया मतलब खींच के अंदर हवा भरी गई है, the amount of air that can be breathe out with maximum forced expiration is equal to, और बाद में पूरा फोर्स लगा के जो है एक्सपायर्ड भी किया गया, तो टोटल वो जो वॉल्यूम हुई है वो कितनी हुई है, T V R V E R V I R V T V E R V I R V R V E R V या फिर I R V E R V T V और आर वी. तो ये तो आपका हो गया टोटल लंग कैपेसिटी। बट यहाँ पर अगर देखिए इंस्पायर्ड एयर की गई है फोर्सफुल और बाद में एक्सपायर्ड कर दी गई है, तो वहाँ पे रेजिडुअल वॉल्यूम तो बच गया ना अभी भी लंग्स में, वो तो कहीं नहीं जाता है। तो यहाँ पर जो ये बता रहा है ये किसकी डेफिनेशन है, ये बता रहा है वाइटल कैपेसिटी की, और वाइटल कैपेसिटी के अंदर कौन कौन आते हैं, वाइटल कैपेसिटी के अंदर आपके आ जाते हैं inspiratory reserve volume, tidal volume और expiratory reserve volume, residual volume उसके अंदर नहीं आती है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम जो क्वेश्चन नंबर 23 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 में हमसे पूछा गया अस्थमा में बी एट्रीब्यूटेड टू, अस्थमा के अंदर क्या हो सकता है, bacterial infection of the lungs, allergic reaction of the mast cell in the lungs या फिर फंगल इन्फेक्शन या फिर accumulation of fluid in the lungs. तो अस्थमा के अंदर एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है मास्ट सेल के अंदर, लंग्स के अंदर, तुम्हारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर 24 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 में बोला गया which of the following is incorrect with respect to trachea. Trachea के रिस्पेक्ट में हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। The length of trachea is 11 to 12 centimetre, trachea divide into pair of primary bronchi at the level of fifth thoracic vertebra, Cartilaginous rings in trachea are incomplete on ventral side and trachea is lined by ciliated pseudostratified epithelium. तो यहाँ पर हमें इनकरेक्ट बतानी है, तो कार्टिलेजिनस रिंग जो होती है वो इनकम्प्लीट होती है डोर्सल साइड में, नॉट अ वेंट्रल साइड में। वेंट्रल साइड की तरफ तो वो कंप्लीट होती है, ये इनकरेक्ट, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 25 है, which of the following is incorrect with respect to total lung capacity. Total lung capacity के विद रिस्पेक्ट में हमें इनकरेक्ट बताना है, ध्यान ये रहे। Inspiratory reserve volume, tidal volume, ERV, RV. ज़्यादातर बच्चे जो क्वेश्चन ढंग से नहीं पढ़ते हैं, पहले देखेंगे टोटल लंग कैपेसिटी तो तुरंत मार देंगे, जी नहीं, इनकरेक्ट पूछा है। सेकंड है आईसी प्लस एफआरसी, थर्ड है ईसी प्लस एफआरसी और डी है वीसी प्लस आरवी। सबसे पहले बात करते हैं आईसी की। आईसी क्या होता है? इंस्पिरेटरी कैपेसिटी। और इंस्पिरेटरी कैपेसिटी के अंदर कौन कौन से आते हैं आपके? Tidal volume plus IRV, okay. और functional residual volume, functional residual volume के अंदर आप कौन कौन से आते हैं? ईआरवी प्लस आईआरवी। तो यहाँ पर यही चीज तो बोली गई है इन्होंने, ओके। नेक्स्ट हम बात करते हैं EC, expiratory capacity. Expiratory capacity के अंदर कौन कौन सा आ जाता है? एक्सपिरेटरी कैपेसिटी के अंदर आपका जाता है ERV plus RV, okay, sorry, expiratory capacity के अंदर आपका जाता, आ जाता है ईसी पूछा है ना हमसे, sorry, functional residual volume. Expiratory capacity के अंदर आ जाता है हमारा टाइडल वॉल्यूम प्लस ईआरवी आ जाता है, ओके। और फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम के अंदर आपका ईआरवी प्लस आरवी आ जाता है। तो अब यहाँ पे इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम तो बच गया, इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम तो यहाँ पे काउंट ही नहीं हुआ। और वाइटल कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पे आईआरवी, टीवी और ईआरवी ये काउंट होते हैं और रेजिडुअल वॉल्यूम काउंट होगी, तो यहाँ पर भी टोटल लंग कैपेसिटी आ गई। बट यहाँ पर ईआरवी काउंट नहीं, सॉरी आईआरवी काउंट नहीं हुई है, तो इसीलिए यहाँ पर जो आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन सी, क्योंकि यहाँ पर जो आपकी ईआरवी है वो रह जाती है, यहाँ पर केवल तीन ही काउंट होते हैं, तो इस हिसाब से टोटल लंग कैपेसिटी नहीं बनती है। तो हमसे इनकरेक्ट पूछा था तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो 26 है, यहाँ पे पूछा गया mammalian lungs have enormous number of minute alveoli, this is to allow. तो एल्वियोलाई क्या काम करती है? More surface area for diffusion, more space for increasing the volume of inspired air, more nerve supply to keep the lungs working, या फिर more spongy texture for keeping the lungs of proper shape. तो यहाँ पर क्या काम करता है? मोर सरफेस एरिया तो प्रोवाइड करती है एल्वियोलाई, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो 27 है, यहाँ पे हमसे पूछा गया कि डेफिनेशन में A B C D, the given figure show the diagrammatic view of the human respiratory, identify A B C and D. सबसे पहले हम बात करते हैं ए की, तो ए क्या है यहाँ पर? ए है आपका एपिग्लोटिस। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर बी की, बी क्या है आपका? बी यहाँ पर बताया गया है एल्वियोलाई। सी की बात करते हैं, सी यहाँ पर क्या बताया गया? सी आपका बताया गया है ब्रोंकियल्स, ओके, यानी आपका ब्रोंकस बोल सकते हो इसे। और हम डी की बात करें तो यहाँ पे ये क्या बताया गया? आपका डायाफ्राम बताया गया है। तो हमारा जो आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट जो है वो क्वेश्चन नंबर हम देख लेते हैं 28। क्वेश्चन नंबर 28 में हमसे पूछा गया the exchange of gases in alveoli of the lungs take place by, किसके द्वारा टेक प्लेस होता है? Passive transport, active transport, osmosis या फिर सिंपल डिफ्यूजन। तो होती है सिंपल डिफ्यूजन, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। तो ये सब कुछ था इस वीडियो को। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।